Be a part of powerful digital news network नवी मुंबई network तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पानी के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें नवी मुंबई के जंता के लिए राहत भरी खबर ये है कि कोरोना पॉजिटिव मरीजों से जादा आज कोरोना से डिस्चार्ज हुए मरीजों की संख्या रही बता दे कि आज 94 नए कोरोना पॉजिटिव मरीजों के साथ कोरोना संक्रमन का कुल आखड़ा 2204 तक पहुँच च नवी मुंबई हाइलाइड बता दे कि आज नवी मुंबई महानगरपालिका में अक्षिन कड़े रहा अज नवी मुंबई मन्पा आयूप दरना साहे मिसाल ने जोरदार कारवाई करते हुए वाशी महानगर पालिका अस्पताल में शवों की अदला बदली प्रक्रण में तीन डॉक्टरों के खिलाफ कारण बताओं नोटिस जारी क्या है। इन डॉक्टरों में शामिल है वाशी मनपा स्पताल के वैदिकी अधिक्षक डॉक्टर प्रशांद जवादे, न्याय वैदिक शास्त्रग्य डॉक्टर भुमेश दराडे और भूशन जैन। इतना है नहीं मनपा आयुक्टी की तेज तर्रार कारवाई की घाज, मनपा के वैदिकी अधिकारी डॉक्टर राव साहे पोटे पर भी गिरी है। अज राज्य सरका ने नवी मुंबई महानगर पालिका को कोरोना जांच अर्था स्वैब टेस्ट करवाने के लिए सरका ने तीन अतरिक्त लैब के मनजूरी दे दी है। जिसके बाद अब नवी मुंबई महानगर पालिका के पास कुल पांच लैब उपलग्ध हैं जिसके मादन से अब जिन नागरिकों को कोरोना जांच रिपोर्ट आने में हफ्तों का इंतजार करना पड़ता था अब इंतजार खत्म हो जाएगा बता दे कि राजसरकार ने जिन तीन लैबों को अनुमती दी हैं उनमें शामिल है जे जे आई एन एचेस अश्विनी और टाटा एक्ट्रेक्ट इतना ही नहीं नवी मुंबई करों के लिए एक और अच्छी खबर आई है बता दे कि नवी मुंबई महानगर पालिका ने केंद गरबवती महिलाओं के लिए खास तोर पर नियोजन भी किया है जिन्हें पहले एम्बुलेंस की काफे दिक्कते होती थी ऐसे गरबवती महिलाओं के लिए ये नियोजन किया गया है अब कोवेट 19 के लिए 19 एम्बुलेंस की नई योजना आयुक्त ने बनाई है जिसके तह अब गरववती महिलाओं के लिए एंबुलेंस की कमी ना हो इसके लिए हर अस्पताल में खास न्योजन किया गया है और पांच एंबुलेंस सिर्फ गरववती महिलाओं के लिए है आरक्षित रखी गई है कोरोना के लावा अन्य बिमारियों से पीडित मरीजों के लिए 6 एंबुलेंस, 10 बसों को भी एंबुलेंस में रुपांसरित किया गया है वहीं विधायक निधी की माध्यम से 3 अतरिक एंबुलेंस लेने का प्रस्तार भी उन्होंने थाड़े जिलादीकारी को दिया है तो इसी की साथ डिस्चार्ज हुए मरीजों में शामिल है 34 महलाएं और 64 पुरुष गए एरोली से 3 महला तीन पुरुष कोरोना मुक्थों के डिस्चार्ज हुए दिखा से 1 महला तीन पुरुष कोरोना मुक्थों के डिस्चार्ज के गए तो चली अब ग्राफिक इमादम से समझने की कोशिश करते हैं कि आज नवी मुंबई में कहां कहां पाए गए कोरोना संक्रमित परीज एरोली में 24, दिखा में 4, घंसोली से 11, फोपे खेंडे से 31, नेरूल से 6, सान पाड़ा से 2, तुर्भे से 2, वाशी से 9, बेलापुर से 5 बताते कि एरोली सेक्ट 15 से 2, सेक्ट 10 से 1, सेक्ट 5 से 2, सेक्ट 8 से 2, सेक्ट 3 से 1, सेक्ट 1 से 2, सेक्ट 19 से 1, सेक्ट 2 से 1, सेक्ट 8 से 1, सेक्ट 16 से 2, एरोली गाउं से 3, एरोली नाका से 1, कातकरी पाड़ा से 1, एरोली से 3, और चिंच पाड़ा से 1, कोरोना कुरोना संख्रमित मरीज पाय गए गप सिर्णागर नगर से टुद щिनचाली से, एक क्रोना संख्रमित मरीज पाय गया सांफड़ा के बाद करें तो सेटर 5 से 1, सेटर 4 से 1, वहीं तुरबे की सेक्ट 21 से 2 कुरोना भ॥ मरीज पाय गए वाशी से, सक्ट 15 से 1, सक्ट 11 से 1, सक्ट 14 से 1, सक्ट 11 जुहुगाउं से 3 करोना पॉजिटिव मरीज पाऊगे bırakיד, जबकि कोपरी गाउं से 3 करोना पॉजिटिव मरीज पाऊगे bırakיד कोपे खेड़ने के तरु बढ़ें तो सक्ट पंदरा से चार, सक्ट दस से चार, सक्ट चार से पांच, सक्ट उन्नीस ए से चार, सक्ट बीस से एक, सक्ट एक से एक, सक्ट उन्नीस से एक, सक्ट नौ से तीन, सक्ट बारा डी से दो, सक्ट आठारा से दो, वोनकोडे से एक, खै उने गाउं से एक और सक्टेक 11 से दो कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए गए तो इसी के साथ बढ़ते हैं और समझते हैं ग्राफिक के माजन से कौन सी एज ग्रूप में कितने कोरोना संख्रमित मरीज पाए गए एक से दस की एज ग्रूप में दो बच्चे आज कोरोना संख्रमित पाए गए तुछली अब डालते हैं नजर कि आज नवी मुबई में कहां कहां पाए गए कोरोना पॉजिटिव मरीज। सेक्ट 15 को पर खेंडे 20 वर्शे महिला कोरोना पॉजिटिव। ओल्च पूरुश करूना पोज़ीव मज इन कि आथाएसवर्ष्य महिला कोड़ूं ॥ कोरोन पॉज़ु पॉरू न कि दिख." नाम देव डगर दिगह, 65 वर्ष पुरुष कोरोना पॉजिटिव, बिंधु माधम डगर दिगह, 39 वर्ष पुरुष कोरोना पॉजिटिव, 16 घंड सोली, 37 वर्ष पुरुष कोरोना पॉजिटिव, घंड सोली, 30 वर्ष पुरुष कोरोना पॉजिटिव, गाउ देवी वाड लाज सुली जिसले भाछी सौना प्यूम को डॉज सेक्ट 26 सिब्री बिला पोल 22 वर्षे पुरुष कोरुना पॉजिटिव सेक्ट 20 ने रूल 29 वर्षे महिला कोरुना पॉजिटिव सेक्ट 20 ने रूल 25 वर्षे पुरुष कोरुना पॉजिटिव सेक्ट 20 ने रूल 26 वर्षे पुरुष कोरुना पॉजिटिव सेक्ट 20 ने रूल 43 वर्षे पुरुष कोरोन पॉजिटिव, 10 नेरूल, 40 वर्षे महिला कोरोन पॉजिटिव, 15 वर्षे महिला कोरोन पॉजिटिव, पाउने गाउन नवी मंबई, 47 वर्षे पुरुष कोरोन पॉजिटिव, 11 जुहु गाउन, 43 वर्षे पुरुष कोरोन पॉजिटिव, 15 वर्षे महिला कोरोन पॉजिटिव, 40 वर्षे महिला कोरोन पॉजिटिव, 10 को पर खेंडे, 7 महिने का बच्चा कोरोन पॉजिटिव, 10 को पर खेंडे, 15 वर्षे महिला कोरोन पॉजिटिव, 18 को पर खेंडे, 27 वर्षे महिला कोरोन पॉजिटिव, सेक्ट एक को पर खहएँडें। साथ वर्ष ही पुरुश का पॉजिटिव ऐनिे सेक्ट उन्नीस को पर खहएँडें। साथ वर्षी पूरुष कोरोना पॉजटिव, सुझा नगर घंदफे, सुझा फुरुष कोरोना पॉजटिव, 68 एरोली 36 वर्षी पुरुष कोरोना पॉजिटिव सिधार तगर रबाले 31 वर्षी पुरुष कोरोना पॉजिटिव रबाले गाउं 30 वर्षी महिला कोरोना पॉजिटिव सेक्ट 10 एरोली 50 वर्षी पुरुष कोरोना पॉजिटिव कातकरी पाडार रबाले 30 वर्षे महिला कोरोना पोजिटिव सेक्टर दो एरोली 39 वर्षे महिला कोरोना पोजिटिव सेक्टर 19 एरोली 44 वर्षे पुरुष कोरोना पोजिटिव एरोली गाउं एरोली 50 वर्षे पुरुष कोरोना पोजिटिव एरोली गाम, 44 वर्ष महिला, कोरोना पॉजटिव, एरोली नभी मुंबई, 65 वर्ष महिला, कोरोना पॉजटिव, एरोली नभी मुंबई, 64 वर्ष महिला, कोरोना पॉजटिव, सेक्ट तीन एरोली, 45 वर्ष महिला, कोरोना पॉजटिव, सेक्ट एक एरोली, 23 वर्ष महिला, को आज नवी मुंबई के लिए यह रहा कि नवी मुंबई में 98 कोरोना पॉसिटिव मरीजों को कोरोना मुक्त करके डिस्चार्ज कर दिया गया और इसी के साथ कोरोना पॉसिटिव से नेगेटिव का आकड़ा भी बढ़कर 1346 तक पहुच चुका है और इतना ही नहीं कोरोना मु करने से सोला घंड सोली से नौ एरोली से छे और दिखा से चार तो चलिए अब डालते हैं आफ़रों पे नजर खुल कोवीड नाइटिन डेस्च जांच संख्या ग्यारा हजाद साथ सो उन्चार्ज कोरोना पॉसिटिव केस एक तीस माई दो हजार बीस यानि आज के एक्टिव केस साथ सो पचासी कॉरिंटैन का समय पूरा कर चुके लोगों की संख्या 21,819 कोरोना जांच में पाएंगे फुल नेगेटिव केस 8,886 रिपोर्ट प्रिलंबिस 669 कोरोना पॉसिटिव से नेगेटिव का आख़़़ा 1346 कोरोना पॉसिटिव से नेगेटिव का आख़़ा 31 माई 2020 आज 98 और मृत्यू का आख़़ा 70 ब्योरो रिपोर्ट नभी मुबै नेटवर्प